बचे हुए चावल से बनाएंगे आज हम बहुत ही टेस्टी नाश्टा जिसे आप बनाकर बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं इसे बनाने में मात्र हमने एक चम्मच ओयल का यूज किया है जिसे ये टेस्टी के साथ साथ काफी हेल्दी भी है इस रेसिपी को हम बचे हुए चावल से बनाने वाले हैं तो ये मैंने राज चावल बनाए थे थोड़े से बच कहे थे तो इसी का यूज हम इस रेसिपी में करेंगे आप इसके लिए बचे हुए चावल या फिर कभी-कभी चावल जादा पक जाते हैं उसका यूज़ भी कर सकती है अभी अगर हम इन चावलों को मेज़र करेंगे न तो ये लगभख 1.5-2 कप जितने चावल है अगर मेज़रमन ठोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है तब भी ये रैसेपी एकदम पॉफेक्ट ही बनेगी अब हम इसके अंदर एड़ कर देंगे 4 चमबत जितना बेसन और साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे 4 चमबत जितना दही अभी हमें इसके अंदर पानी यूज नहीं करना है पस जार के ढखकन को लगा कर एकदर इतम महीन पेस्ट जैसा बना लेंगे अभी इसका पेस्ट बन गया है इस स्टेज पर हमें इसके अंदर चार चमर सूची डाल देंगे और साथ ही डालेंगे एक चौथाई कप जितना पानी स्टार्टिंग में पानी आप थोड़ा कम ही डालें अगर आपको बाद में जरूरत हो तो बाद में आप पानी डाल सकते हैं क्योंकि चावल काफी हलके होते हैं तो अगर आप जादा पाने डाल देंगे तो वो एकदम से इतना पॉफेक्ट नहीं बनेगा पूरा जो बैटर है वो एकदम स्मूध बन गया है बस ऐसा ही बैटर हमें इसका बना कर तयार करना है अब हम इस बनाए गए बैटर को एक अलग मिक्सिंग बोल के अंदर ट्रांस्वर कर लेंगे मैंने इस नाश्टे को बनाते समय इसमें सूची और बेसन का यूज किया है क्योंकि जो बने हुए चावल होते हैं वो काफी हलके होते हैं तो अगर आप डारेक्ट उसी का यूज करेंगे ना तो इतना अच्छा नाश्टा नहीं बनेगा अब इसमें थोड़े से फ्लेवर एड़ करने के लिए हम आदा चमच कच्चा जीरा और आदा चमच यह आपने स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे अगर चावल बनाते समय आपने नमक डाला है तो आप नमक थोड़ा कम ही डालें बस डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इस बैटर को कम से कम 10 से 15 मेट कर अच्छे से सैट होने के लिए छोड़ देंगे जब तक यह बैटर सेट हो रहा है तब तक आप कोई भी प्लेट या ट्रे ले सकते हैं जिसमें हम ऐसे स्टीम को करना है उसे अच्छे से ओल से ग्रीस कर लेंगे मेरे पास यह बटर पेपर पड़ा हुआ था तो मैंने इसे लगा दिया है जिससे इसे डिमोल करने में और निकालने में काफी आसानी रहती है अगर नहीं है तो आप सोड़ा सा सूखे आटे की डस्टिंग कर लें उसे भी बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा अभी हम इसे स्टीम को कुनने वाले हैं तो इसके लिए किसी भी कड़ाई या स्टीमर के अंदर दो से तीन ग्लास जितना पानी डालका स्टीमर को अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे इतने ही टाइम में हमारा जो बैटर है वो भी अच्छे से सैट हो गया है रखना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमने इसके अंदर सूजी डाली है तो सूजी को फूलने के लिए थोड़ा टाइम लगता है अब इस पैटर के अंदर हम डालेंगे एक चुटकी जितना सोडा याद रखें एक चुटकी ही सोडा डालें अगर आप जादर डालेंगे न तो यह एक दम से बर्दन से बाहर आ जाएगा क्योंकि इसके अंदर हमें थोड़ा बेसन और थोड़ी सूजी लिए है तो बस उसे फुलाने के लिए हमें एक चुटकी सोडा ही लेना है एक डारेक्शन में डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे और इस पूरे मिक्षर को इस ट्रे के अंदर ट्रांसफर कर देंगे पूरी ट्रे में इसे अच्छे से सेट करने के बाद इस बैटर को हम स्टीम को खोने के लिए रखेंगे तो हमारे स्टीमर में भी अच्छे से स्टीम बन गई है तो उसके अंदर ट्रे को अच्छे से सेट कर देते हैं ढग देंगे और इसे तीमी आज पर पंधा मेट के लिए पकने देंगे, पंधा मेट के बाद खोल का चेक करेंगे और इस तरीके से कोई भी चाकू या टूथिक डाल का देखेंगे, अगर वो क्लीन आ रही है यानि अच्छे से पक चुका है, नाश्ते को अच्छे से ठंडा करने के बाद हम इसे steamer से निकाल लेंगे वैसे तो ये अपनी side को खुदी अलग छोड़ देता है पर एक पास तरीके से चाकू गुमा देंगे ना तो ये और भी आसानी से demold हो जाएगा बस हलके हलके हाथ से tap करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा अब हमने जो बटर पेपर लगाया है ना उसे निकाल देंगे आप चाहें तो इसे थोड़ा मूटा भी बना सकते हैं जैसे हम ढोकला बनाते हैं मुझे थोड़ी पतली शेप रखनी थी इसलिए मैंने थोड़े फैले हुए बरतन में बनाया है और आप देख सकते हैं यह दोनों ही साइट से अच्छे से पक चुगा है जो कि आपको पीसिस को देखकर अंदाजा हो जाएगा तो इस तरीके से आप चाहें तो ऐसे भी इसे चटने के साथ एंजॉय कर सकते हैं यह बहुत टेस्टी रखते हैं बट इसे और भी जादा टे जालेंगे थोड़ा मीठे नीम के पत्ते थोड़ी से कटी हुई हरी मिर्च और साथ ही डाल देंगे एक चम्मत चिली फ्लिक्स जो के बच्छों को बहुत पसंद होता है बस डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे अब हमने जो पीसिस कट करके रखे हुए थे ना उसमें से आध आप जरूर डालें बस डालकर इसे एक मिनट के लिए अच्छी से पका लेंगे तो यह हमारा बहुत ही टेस्ती चटपटा सा नाश्ता बनकर दयार हो गया है बस सबसे लास्ट में जब आप इसे सर्फ कर रहे हैं तो पस थोड़ा सा नीबू का रस और थोड़ा सा हरा धनिय डाल दें जिसे देखने में और पी जदा अच्छा लगेगा आप इस नाश्ती को बनाकर बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं क्योंकि ठंडा होने के बाद भी उतना है टेस्ती लगता है आप इसे कैचप चटनी के साथ एंजॉय कर सकती हैं तो आप इस रसिपी को एक बाद जरूर ड्राय करें और मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आप कच्छे चावल से और कौनसी रसिपी बनाते हैं तो एक बाद फिर से मिलेंगे इसी तरीकी की एक और इंडरस्टिंग रसिपी के साथ तब तक के लिए बाब बाई